नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपकी होस्ट Vanya Arya. मैं एक न्यूमरोलॉजिस्ट हूं, एस्ट्रोलॉजर हूं और एक काउंसलर हूं। दोस्तों, अंक ज्योतिष की इस सीरीज में आज हम बात करेंगे मूलांक सात पर। sadhna astro में आप सभी का ढेर सारा स्वागत है। दोस्तों, जिन भी जातकों का जन्म किसी भी महीने की सात तारीख, सोलह तारीख या फिर पच्चीस तारीख को हुआ है, वो लोग मूलांक सात से बिलोंग करते हैं। 2023 का भी अगर आप सम करते हैं तो वो मूलांक सात पर आता है। मतलब मूलांक सात नहीं आता, लेकिन 2023 को आप टोटल करते हैं तो वो सात पर आता है। मूलांक सात के जितने भी लोग होते हैं, इन्हें अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा शोर नहीं पसंद होता, बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं पसंद होती, बहुत ज़्यादा पार्टी करना नहीं पसंद होता, बहुत सोशल एनिमल ये लोग नहीं होते हैं। अध्यात्म की तरफ इनका रुझाव बहुत अच्छा होता है। ये लोग ईश्वर में लीन रहने वाले लोग हैं। कभी-कभी तो इनको जीवन में ऐसा लगता है कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के, चाहे वो इनकी फैमिली है, चाहे वो इनकी नौकरी है, मैं ईश्वर के ध्यान में लग जाऊं। और ऐसा कई बार ये लाइफ में करते भी हैं। इनकी लाइफ में चैलेंजेस आते हैं थोड़े बहुत। बताने का मतलब आपको डराना नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं सेवन की लाइफ थोड़ी आइसोलेटेड होती है, थोड़ा अकेलापन होता है उसकी लाइफ में, और कहीं ना कहीं over a period of time वो अपनी अकेले की कंपनी को एंजॉय भी करता है। गणेश भगवान की आराधना आप जितना अपनी लाइफ में करेंगे उतना आप अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होंगे। अगर हम गोल्डन पीरियड की बात करते हैं, क्योंकि ये पीरियड जो है आपको लाइफ में बहुत कुछ दे के जाता है, आपको बहुत सारा सक्सेस देता है, आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज देता है। 21 जून से लेकर 20 जुलाई जो है वो आपका गोल्डन पीरियड होता है। इस पीरियड में आप सबसे ज़्यादा अपनी लाइफ में अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। कुत्तों की सेवा आप जितनी करेंगे, केतु उतना आपकी लाइफ में स्ट्रांग होगा। केतु से बिलोंग करने वाला नंबर है, आप अपने कान में सोना धारण कर सकते हैं। अगर आप मेल भी हैं तो भी आप एक छोटा सा स्टड गोल्ड का वेयर कर सकते हैं। सोना धारण करना केतु के लिए बहुत शुभ होता है। केतु हमारा जड़ है, रूट है। केतु हमारे एंसेस्टर्स हैं हमारे जीवन में। आप जितना वृद्धाश्रम जाके बड़े बुजुर्गों की सेवा करेंगे, कभी जीवन में जाने अनजाने में अगर हमसे कोई भी गलती हुई है तो वो भी जो है आप अपने बुजुर्गों से माफी जरूर मांगिए। इसके अलावा जो है आप, क्योंकि यहाँ पर बात है केतु की, तो जो केतु है, कभी कभी हमें लाइफ में ना डिससेटिस्फेक्शन भी देता है दोस्तों। ये जो डिससेटिस्फेक्शन होता है ना कि किसी चीज़ से आप हैप्पी नहीं हैं, तो वो चीज़ आपको लाइफ में डिससेटिस्फाई करके चली जाती है। अब क्योंकि वो आपको डिससेटिस्फाई कर रही है तो उसके लिए हमें कुछ तो करना पड़ेगा। इनको कलरफुल जिंदगी बहुत ज़्यादा नहीं पसंद होती, थोड़ी सी बोरिंग जिंदगी पसंद होती है। प्रोफेशंस की अगर हम बात करते हैं तो रिसर्चेस में ये लोग बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे साइंटिस्ट भी होते हैं। पीएचडी भी जो है इनको जीवन में फलती है अगर ये पीएचडी करते हैं, क्योंकि इनको हर चीज़ की तह में जाना अच्छा लगता है, डेप्थ में जाना अच्छा लगता है। बहुत अच्छे जैसे सीआईडी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स होते हैं जिनको एक केस है, सपोज एक पोस्टमार्टम करना है तो पूरा डेप्थ तक जाएंगे ना जब तक उनको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। तो सिमिलरली इनको हर चीज़ की रूट में, डेप्थ में जाना पसंद है। रूट जो होती है सबसे एंड में आती है। अगर आप एक ट्री की स्टार्टिंग से बात करते हैं तो केतु जड़ है, केतु हमारे पूर्वज हैं, केतु हमारा अध्यात्म है। बहुत सारी चीजें हैं, लिंक्ड हैं ये सब चीजें। कभी गहराई में जाके देखिए, केतु को गहराइयां पसंद है। केतु एक बहुत ही डीप थिंकर है तो हर चीज की डेप्थ अच्छी लगती है। आप साइंटिस्ट देख लीजिए, जितने भी साइंटिस्ट है, मैक्सिमम साइंटिस्ट मूलांक सात से बिलोंग करते हैं। इनको अपनी हेल्थ पर भी ध्यान देना अच्छा लगता है। They are health conscious people. इसके अलावा इस साल को यूज कीजिए, केतु का साल है, अध्यात्म की तरफ लेके जाएगा और ज्यादा अध्यात्म में आपका रुझान बढ़ेगा। अपनी अपॉर्चुनिटीज को मैनिफेस्ट कीजिए, आप ही का साल है, अपनी चीजों को अच्छे से मैनिफेस्ट कीजिए, इस टाइम को यूज कीजिए, इन अपॉर्चुनिटीज को लाइफ में यूज कीजिए और फिर देखिए जीवन आपको कहाँ से कहाँ लेके जाता है, जिंदगी आपको कहाँ से कहाँ लेके जाती है। गोल्डन पीरियड मैंने आपको पहले बताया, एक बार फिर बताती हूँ, 21 जून से 20 जुलाई आने वाला टाइम है। ऑलरेडी हम जून मंथ को अप्रोच कर रहे हैं, तो आप इस पीरियड को यूज कीजिए। जो भी ब्राउन और क्रीम कलर के डॉग्स होते हैं आप उनकी सेवा कीजिए। कुत्तों की सेवा जब आप कर रहे हैं तो बहुत दिल से कीजिए, कुछ रिटर्न एक्सपेक्ट मत कीजिए, क्योंकि जब हम रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं ना दोस्तों लाइफ में, तो कहीं ना कहीं हमारा अपना स्वार्थ होता है। उस स्वार्थ से दूर रहिए और अपनी लाइफ में आगे बढ़िए। अपनी केतु की एनर्जीज को यूज कीजिए। मंगलवार को मंदिर में जाकर आप सेवा कीजिए। मंदिर में अगर किसी भी चीज़ की ज़रूरत है तो वो चीज़ें जो हैं आप वहाँ पर प्रोवाइड करा के आइए। ओम केतवे नमः का आप जाप कर सकते हैं। वृद्धाश्रम जा सकते हैं मंगलवार के दिन, वहाँ पर बड़े बुजुर्गों की आप सेवा कीजिए। आप शनिवार भी जा सकते हैं। दोस्तों अगर आपका केतु लाइफ में अच्छा होगा ना, तो अगर आप किसी सब्जेक्ट में मास्टरी करना चाहते हैं तो वो आपको बहुत इन डेप्थ लेके जाएगा और आपको जीवन में बहुत कुछ देके जाएगा। इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। ब्राउन कलर का यूज़ आप अपनी लाइफ में कर सकते हैं। किसी भी काम को करने से पहले जब भी आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो गणेश जी की आराधना करना बिल्कुल भी ना भूलिए। ये छोटे छोटे रेमेडीज करते रहिए। सोना धारण आपको ज़रूर करना है, आपको गोल्ड पहनना है। वैसे आजकल गोल्ड स्नैचिंग बहुत होती है तो आप थोड़ा थोड़ा डाल सकते हैं, वेयर कर सकते हैं, बट आप गोल्ड वेयर कीजिए। तो ये छोटी छोटी रेमेडीज की बात करी, प्रोफेशंस की बात करी, ओवरऑल नेचर की बात करी। तो इन्हीं सब शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। आपकी host Vanya Arya signing off. Love you all. नमस्ते।